अंदाज के साथ।
नमस्कार, मैं जसप्रीत कौर और आप देख रहे हैं SK Live. स्वागत है आप सभी का the health hour में। इस हेल्थ आवर एपिसोड्स में हम विभिन्न डॉक्टर से मिलेंगे, उनसे हम विभिन्न उनकी स्पेशलाइजेशन के बारे में बात करेंगे और आपके जो सवाल हैं वह भी उनसे पूछेंगे। और इस वक्त हमारे साथ मौजूद है Dr Kalyan Khan. भगवान का दर्जा देते हैं हम डॉक्टर्स को और कोविड के समय पर जहां पर अपने बारे में छोड़कर लोगों की सेवा पर लगे हुए थे, तो इस बारे में आपका क्या कहना है? क्या एक महत्व था डॉक्टर का जो उन्होंने निभाया है कोविड के समय पर?
एक्चुअली देखिए, आपने बहुत ही बढ़िया बोले कि खुद के बारे में बिना सोचे काम करना, यही सेल्फलेसनेस हम कहते हैं। Selflessness is equivalent to divinity. जो अपने बारे में बिना सोचे अगर कोई काम करता है, कोई भी इंसान, तो उसको भगवान का दर्जा दिया जाता है समाज में। तो मेरे हिसाब से डॉक्टर्स, ये जो भगवान का जो दर्जा डॉक्टर को ऐसे दिया जाता था, लेकिन कोविड के काल में जो नया जो चीज उभर के आया वो है कि देखिए, सिर्फ अब हम लोगों के सोल्जर्स में ऐसा परिस्थिति आते हैं कि प्रोफेशन के लिए ही उनका जा, उनके जान का जो है खतरा रहता है। लेकिन डॉक्टर लोगों को कभी भी काम करते हुए अपने जान का खतरा नहीं था, उसको बिना खुद के सोचे काम करना पड़ता है, लेकिन जान का खतरा काम करते हुए ये पहले नहीं था। ये कोविड के काल में ऐसे हुआ, इसका कारण यही है कि एकदम शुरू में 2020 में हम लोगों का 2020 का 11 मार्च इसको पैंडेमिक डिक्लेयर किया गया था WHO की तरफ से। उस टाइम से, उससे थोड़ा सा एक महीना पहले से ही ये कोविड नाइन्टीन हम लोगों को मालूम पड़ा कि ऐसा एक बीमारी आया है, लेकिन उस टाइम बीमारी के बारे में कुछ भी पता नहीं। इसलिए कभी भी आप, हम लोगों ने बहुत सारे लोगों को गवाया इस बीमारी के कारण, और उस टाइम डॉक्टर लोगों को भी अपने मतलब जान का परवाह था कि कभी भी हम पेशेंट का सेवा करते हुए संक्रमित हो सकते हैं और मर भी सकते हैं, क्योंकि हम लोग जानते भी नहीं थे इसका कैसे इलाज किया जाता है।
संक्रमित हो सकते हैं। बिल्कुल।
ये यही जो हालत है ये कोविड नाइन्टीन के दौर में हम लोग देखे हैं, लेकिन अभी जो हालत है ये थोड़ा सा डिफरेंट है।
तो जैसे कि अभी आपने कहा कि हालत जो कि है अभी थोड़ी डिफरेंट है, तो क्या हम ऐसा कह सकते हैं कि थर्ड वेव को एक हैप्पी एंडिंग मिल गई है? क्या ये वेव समाप्त हो गई है या चौथी वेव आने की संभावना जो कि है वो अभी भी बनी हुई है?
देखिए, थर्ड वेव समाप्त हो गए ये जानने के लिए पहले जो चीज है कि सबका टेस्ट होना जरूरी है। लेकिन अभी जो हाल है कि ओमिक्रॉन का जो संक्रमण, लास्ट जो स्ट्रेन आया कोविड नाइन्टीन का, या जो भी अभी बीमारी हो रहा है वो आइदर एसिम्टोमेटिक है या एकदम माइल्ड सिम्टोमेटिक है। तो इसलिए ज्यादातर लोग जो जिस जिनका कोविड हो रहा है, अभी संक्रमित हो रहे हैं, वो टेस्ट ही नहीं करा रहे हैं। इसलिए एक्चुअल जो हालत है, परिस्थिति जो है, इसके बारे में हम लोगों का उतना ज्यादा मालूम नहीं पड़ रहा है। लेकिन समाज में अभी भी बहुत सारे लोग संक्रमित है। ऐसा नहीं है कि कोविड नाइन्टीन से हम मुक्ति मिल गए हम लोगों को, लेकिन कोविड नाइन्टीन का जो सिम्टम्स है ये बहुत ही कम हो गए हैं। और इनसे जो सबसे जो आशा की बात है कि इनसे जो डेथ या मृत्यु जो हो रही है ये बहुत ही बहुत ही कम हो रहे हैं। और आने वाले दिनों में हम लोग अगर थोड़ा सा और सचेतन रहे तो इससे भी अच्छा दिन आने वाला है।
Uh, मैं एक बार आपसे फिर से पूछना चाहूँगी कि फोर्थ वेव जैसे कि कहा जा रहा है कि आने वाली है, चीन में भी आ, कुछ लक्षण जो कि है वो देखे गए हैं नए वेरिएंट के, आ, तो क्या ऐसा किया जाए, क्या गलती कर रहे हैं हम जिसे सुधार कर फोर्थ वेव से हम बच सकें?
देखिए, ये जो वायरस है ये आरएनए वायरस है। आरएनए वायरस का एक कैरेक्टरिस्टिक है कि ये जब भी एक इंसान के शरीर से दूसरे इंसान के शरीर में प्रवेश करता है तो इसका जीनोम में एक परिवर्तन होता है जिसको म्यूटेशन बोलते हैं। और ये म्यूटेशन जब भी होता है तो उसके हिसाब से इनका कोई ना कोई चरित्रिक चारित्रिक एक चेंज दिखाई देता है और ज्यादातर ये संक्रमण इसका वृद्धि होता है। तो जब भी संक्रमण होगा उस टाइम इसका म्यूटेशन होगा और इससे स्ट्रेन्स, नया नया स्ट्रेन्स आ सकते हैं। जैसे हम लोगों ने देखा डेल्टा स्ट्रेन, सोचिए कितने लोगों का मतलब जान गया डेल्टा के लिए। तो इस ऐसे स्ट्रेन अगर आ गया तो उस टाइम फोर्थ वेव डेफिनेटली आ सकता है। लेकिन चाइना में जो हो रहा है या छोटा मोटा एक शहर में ऐसा जो हो रहा है, ये ये एंडेमिसिटी का लक्षण है। मतलब ये हम लोगों के समाज में फैला है और कहीं कहीं थोड़ा सा क्लस्टरिंग दिखा जाएगा इन बीमारी का, इस बीमारी का। ये ये
जैसे कि अभी आपने कहा क्लस्टरिंग, हम इसके बारे में बात करना चाहेंगे। क्या ये अहम रीज़न था जिसके वजह से कोविड जो कि है इतना बढ़ गया था, या अभी हमें क्या क्लस्टरिंग को बिल्कुल समाप्त कर देना चाहिए जिससे हम फोर्थ वेव से बच सकें?
जहां पे भी जहां पे भी क्लस्टरिंग हो रहा है इसको आइडेंटिफाई करना जरूरी है। वहां पे टेस्ट ज्यादा होना चाहिए, वहां पे वैक्सीनेशन हुआ कि नहीं ये देखना चाहिए। और उसका पूरा जो जहां पे क्लस्टर, सोचिए कि एक शहर में एक जगह पे या वार्ड में ज्यादा केस हो रहा है तो वहां पे आसपास के सब लोगों को वैक्सीनेट होना चाहिए पूरा। अगर हम जो ससेप्टेबल के इंडिविजुअल्स है उसका नंबर को रिड्यूस करना है, ये पहली बात। और सेकेंडली जो है इन लोगों को थोड़ा सा आइसोलेट करना है। जैसे कि पहले सेफ होम्स थे, वैसे सेफ होम्स में इन लोगों को आइसोलेट करना है, क्योंकि जो भी हो रहा है ज्यादा जटिल ये बीमारी नहीं हो रहा है। और जैसे मैं बोला कि जो स्वास्थ्य विधि है, जो हम लोगों का पब्लिक हेल्थ मेजर्स है, जैसे कि मास्क का सही सही आपका प्रयोग और साथ में हाथ का ये करना, डिस्टेंसिंग का थोड़ा सा प्रयोग करना, ज्यादा मतलब एक साथ ये नहीं रहना, और डब्ल्यू एच ओ ने जो बोल रहे हैं वेंटिलेशन, मतलब जहां पे भी एक जगह पे अगर कुछ लोग एक साथ रह, रह रहे हैं तो वहां का वेंटिलेशन जो है उसके बारे में हम लोगों को ये होना चाहिए, इंपॉर्टेंस देना चाहिए।
अभी जैसे आपने बताया कि मास्क पहनना बहुत ज़रूरी है, हाथ धोना बहुत ज़रूरी है, लेकिन एक तरफ ऐसी तस्वीरें सामने आ रही हैं जहां पर यूएस ने ऐसा कह दिया है कि जो लोग वैक्सीनेटेड हो चुके हैं, जिन्होंने दोनों डोजेस अपनी ले ली है, प्रक्रिया कंप्लीट कर ली है, वह बिना मास्क के घूम सकते हैं। तो कितना हद तक ये सही है और क्या यहाँ पर भी जैसे कि आबादी जो कि है, बड़ी आबादी वैक्सीनेट हो चुकी है, तो यहाँ पर भी क्या अपनाया जाएगा इसको?
देखिए, जो आप मास्क के बिना घूम सकते हैं वैक्सीन ले, लेने के बाद, लेकिन अगर आपका कोमॉर्बिडिटीज है, अगर आपका डायबिटीज है, हाइपरटेंशन है, किडनी का कोई बीमारी है या हार्ट का बीमारी है, बहुत सारे ऐसे इंसान हैं जो दिखा जाता है कि कम उम्र में, इस कोविड के काल में ही हम लोग देखे हैं कि कम उम्र में suddenly heart attack, myocardial infarction होके उनका जान चला जाता है, क्योंकि मायोकार्डाइटिस, कार्डियोमायोपैथी जो है कोविड के कारण हो रहा है। तो इसलिए मैं कहूंगा कि अगर आपको कोमॉर्बिडिटी है या कोई भी आपका बीमारी है या आपका इम्यूनिटी कम है, जैसे कि केमोथेरेपी, रेडियोथेरेपी चल रहा है, जिसके तौर पे आपका जो एंटीबॉडी होना चाहिए वैक्सीन के बाद वो नहीं हो पा रहा है, इस हालत में आपको मास्क जरूर पहनना चाहिए जो जिसके कोमॉर्बिडिटी है। बाकी लोगों के लिए आप थोड़ा सा मतलब रिलैक्स होना हो सकते हैं, एन नाइन्टी फाइव का जरूरत नहीं है, हल्का मास्क पहनिए। इससे कोविड से तो आप बच सकते ही हैं, साथ में आपके घर में कोई हो सकता है जिसका कोमॉर्बिडिटी है, आपके जरिए ये बीमारी आके आपके घर के कोई किसी का जान ले सकता है। और एक चीज जो है कि ये अगर प्रैक्टिस हम लोग करें तो कोविड को छोड़ के बहुत सारे ऐसे बीमारी है जिससे हम लोग बच सकते हैं, एलर्जीज से बच सकते हैं। और बच्चों के अगर हम लोग ये इसका प्रैक्टिस या अभ्यास अगर डाल दें तो उसके सारा जिंदगी वो मतलब बहुत सारे खतरों से दूर रह सकता है।
वैक्सीनेशन को लेकर काफ़ी सवाल उठे थे कि क्या सही है क्या नहीं है, इतने कम समय में वैक्सीन आ भी गई है। तो हम ये जानना चाहेंगे क्या वैक्सीनेशन सही है लोगों के लिए, क्योंकि अभी तक उनके मन में ये सवाल है, जबकि आधी आबादी जो कि है वैक्सीनेट हो चुकी है।
एकदम आपने ठीक ही सही कहा, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं वैक्सीन रेजिस्टेंस दिखा रहे हैं। तो ये होना ही होना ही था, क्योंकि हमने देखे हैं बाकी जो वैक्सीन है जैसे पल्स पोलियो होते हैं, इनके भी रेजिस्टेंस रहता है। कोई भी वैक्सीन के लेके इंसान के मन में दुविधा रहते हैं। लेकिन मैं कह सकता हूं जो अगर आप साइंटिफिकली सोचे तो ये वैक्सीन्स का जो सेफ्टी है ये बहुत स्ट्रिक्टली देखा जाता है और हजारों वैक्सीन्स में कई वैक्सीन एकदम एक दो वैक्सीन को ही अप्रूवल दिया जाता है। तो आप निश्चिंत रहिए, जब भी गवर्नमेंट आपको बोल रहे हैं कि वैक्सीन आप लेने का टाइम आ गया है तो आप वैक्सीन लीजिए और जरूर लीजिए। इससे अगर इन्फेक्शन आपको हुआ भी, मुझे भी हुआ, मेरा फैमिली के सब लोग वैक्सीनेट।
जी, हम उसके बारे में भी जानना चाहेंगे। आप फ्रंटलाइन वॉरियर के हिसाब से उस समय काम कर रहे थे और खुद संक्रमित होना कैसा था वो experience?
First wave second wave में नहीं हुआ। हम लोग बहुत मतलब जो स्ट्रिक्टली फॉलो करते थे जो गाइडलाइंस है, गवर्नमेंट गाइडलाइंस, सब कुछ किए। हम लोग पेशेंट्स के सामने तो जाते ही थे, एकदम मतलब अवेयरनेस के लिए बहुत सारे जगह पे गए हैं, लेकिन हम लोग ये मेंटेन करते थे। उसके बाद वैक्सीन्स लिए। वैक्सीन का दो डोज हो जाने के बाद इस साल जनवरी महीने में मेरा भी संक्रमण हुआ। मेरा सिटी वैल्यू जो है बहुत हाई था, मतलब वायरल लोड बहुत था। मेरे फैमिली के दो, मेरे वाइफ को और बच्चे को भी हो गया, पॉजिटिव आया आरटीपीसीआर। और उस टाइम सेकंड टाइम हमने जब टेस्ट कराए तो उस टाइम मेरे फैमिली मेंबर्स उनका नेगेटिव आ गया, मेरा पॉजिटिव फिर से आया। तो लेकिन हमने हौसला नहीं हारे हो हुआ है, सिटी वैल्यू ज्यादा है, लेकिन ठीक है, सब जो कुछ भी करना था ट्रीटमेंट किया। सबसे अहम जो चीज है मैं बताना चाहता हूं, आपका जितना भी माइल्ड हो रहा है, आपको अगर टेस्ट भी नहीं कराए, बहुत सारे लोग अभी टेस्ट नहीं करा रहे हैं कि अच्छा ठीक है सर्दी खांसी हो रहा है, मान गए, मान लिया कि कोविड ही है, ओमिक्रॉन है, ओके ठीक है टेस्ट नहीं कराना है, थोड़ा आइसोलेटेड है। लेकिन एक चीज जरूर करना चाहिए, ज्यादा से ज्यादा अगर आपको कोमॉर्बिडिटीज है कि बहुत सारे लोगों के घर में ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट लोगों के घर में अभी पल्स ऑक्सीमीटर है। पल्स ऑक्सीमीटर का प्रयोग करना भूलिएगा मत। आप कम से कम दिन में तीन से चार बार पल्स ऑक्सीमीटर लगाइए, देखिए कि आपका जो ऑक्सीजन सैचुरेशन 94 से नीचे जा रहा है कि नहीं। अगर 94 से नीचे जा रहा है तो तुरंत आप भर्ती होइए या आप डॉक्टर के सलाह लीजिए।
ये अगर करेंगे तो आप एकदम बिल्कुल सुरक्षित है, क्योंकि ये अगर आपको जटिल बीमारी के तरफ ले जाते हैं तो पहला जो ये मिलेगा वो ऑक्सीजन सैचुरेशन आपको कमेगा।
बहुत ही अहम डिस्कशन अभी हमने किया कोविड को लेकर। इससे हटकर भी मैं आपसे सवाल पूछना चाहूँगी, ऐसा आपने क्या देखा, कौन सा एज ग्रुप जो था जिसने सबसे ज़्यादा सफ़र किया इस कोविड नाइन्टीन को, और साथ ही साथ जो सोसाइटी किस तरीके से उन्होंने उन्होंने रिएक्ट किया, बंद कर दिया गया, आइसोलेट किया गया, ये मेंटली भी बहुत ही ज़्यादा डिप्रेसिंग होगा, और किस तरीके से आप डॉक्टर्स ने इस सिचुएशन को टैकल किया?
देखिए, डब्ल्यू एच ओ का जो हेल्थ का डेफिनेशन है वो है कि health is a state of complete physical, mental और सोशल वेलबींग। क्यों हम लोग सोचते हैं कि हेल्थ मतलब सिर्फ शरीर का विषय है, ऐसा नहीं है। हेल्थ मतलब शरीर, मन और समाज, तीनों त, आ, मतलब ये जो डायमेंशंस है इसमें हम लोगों का अच्छा रहना रहने का आ, मतलब है हम हेल्दी हैं। इस ये कोविड नाइन्टीन ये तीनों जगह हम लोगों को वार किया था। हेल्दी फिजिकली तो हम लोगों को देखे हैं हमने कितने लोगों को खोया है, और ऐसे लोग बहुत सारे हैं जिसका सोचिए किडनी का बीमारी था, वो और भी शायद 10 साल 15 साल जीते, लेकिन कोविड के कारण उसको हमने गवाया। मेंटली जैसे आप देखिए बहुत सारे लोग तो मतलब अपने अपनों को खोया है, बहुत सारे लोग अपना जो रोजी रोजगार है उसको खोया है, बहुत सारे लोग मतलब आपका जो क्या बोलते हैं सामाजिक तौर पे एकदम नीचे आ गया है। और जो कोविड के बारे में जब हम कुछ भी नहीं जानते थे उस टाइम लोगों का ऑस्ट्रसाइजेशन जो है एकदम आ, हम लोग उन उनसे बातें नहीं करते थे, उनको कोई हेल्प करने नहीं आते थे। लेकिन मैं ये कहूँगा कि सिलीगुड़ी में जो हम लोगों ने देखा कि सिलीगुड़ी में बहुत सारे जो सामाजिक प्रतिष्ठान है और इंडिविजुअली लोगों में भी ऐसा मतलब भेदभाव बहुत ही कम दिनों के लिए रहा था और सब आगे आके ये कोविड पेशेंट्स को हेल्प किया। तो ये जो हम लोगों का एक्सपीरियंस रहा, होपफुली ये आने वाले दिनों में भी काम में आएगा, क्योंकि महामारी या अतिमारी जो है ये ये वाला कोविड नाइन्टीन चला जाने के बाद भी सात आठ साल के अंतर ये हम देख रहे हैं, एक एक करके कोरोना वायरस का मतलब महामारी आ रहे हैं। फिर से भी अगर आएगा तो ये काम, ये जो हम लोगों का जो एक्सपीरियंस रहा, ये लेसन रहा, डेफिनेटली लेसन, ये ये मतलब हार्ड अर्न्ड लेसन हम कहूँगा, मैं कहूँगा।
लेसन रहा।
और इससे इसको अगर हम यूज करेंगे फिर से और विज्ञान के साथ, साइंस के साथ अगर हम रहेंगे तो आने वाले दिनों में भी हम सुरक्षित रह सकते हैं।
तो ये हम बात कर रहे थे doctor Kalyan Khan, assistant professor and superintendent and vice principal of Jalpaiguri government medical college से। और हम आपसे आखिरी मैसेज लेना चाहेंगे हमारे व्यूअर्स के लिए कोविड नाइन्टीन के ऊपर।
देखिए, कोविड नाइन्टीन ये दुनिया में आखिरी अतिमारी नहीं है। ये कोविड जैसे कोरोना वायरस का पहले सार्स आया था, उसके बाद मार्स, उसके बाद कोविड नाइन्टीन आया। सात आठ साल के अंतर में ऐसे ऐसे कोविड कोरोना वायरस का ही अतिमारी आया है या महामारी आया है। तो आने वाले दिनों में इतिहास अगर हम देखें, आने वाले दिनों में भी कोई ना कोई वायरस, कोई ना कोई बैक्टीरिया से महामारी या अतिमारी आने वाला है। लेकिन ये कोविड नाइन्टीन से जो सीख हमको मिला, ये सबको काम पे आएगा अगर हम इसको याद रखेंगे। और कितना हम लोगों का मतलब कठिनाई से गुजरना पड़े कोविड नाइन्टीन के टाइम पे, और लॉकडाउन के जैसा चीज, जैसे मतलब प्रॉब्लम हम लोगों को फेस करना पड़ा, ये अगर हमने याद रखे, इसके बारे में अगर सचेत रहे, तो हम आने वाले अतिमारी से भी जूझ सकते हैं। और जैसे मैं बोल रहा हूं कि हम लोग सिर्फ सेफ रहना नहीं है, सिर्फ हेल्दी रहना नहीं है, ये इसके लिए जरूरी है विज्ञान के साथ रहना, साइंस के साथ रहना, जो डब्ल्यू एच ओ ने कह रहा है स्टिक विथ साइंस। चलिए हम लोग और जैसे कोविड नाइन्टीन ने सिखाया है कि हम खुद एक आदमी या इंसान के तौर पे अच्छे नहीं रह सकते हैं, अगर अच्छा रहना है तो सबको मिल के रहना है। कहीं एक जगह अगर रह गया कोविड नाइन्टीन तो वो फिर से मुझे संक्रमित कर सकता है। ये सीख कोविड नाइन्टीन ने दिया, इसको हम याद रखें और आने वाले दिनों में हम हेल्दी रहें।
The health hour में आज के एपिसोड में इतना ही। हम और भी स्पेशलिस्ट डॉक्टर से मिलेंगे और बने रहे आप तब तक SK Live के साथ। नमस्कार।
Are you dreaming to begin your Italian adventure? Make it a reality and bring home the Italian collection from Royal Oak. Just a click away. International furniture, unbeatable price. Visit a Royal Oak store today.
50 से 70 प्रतिशत कम कीमतों पर Orchid building opposite Vega circle ढाई माइल सेवक रोड सिलीगुड़ी।
आपकी जमीन आपका आशियाना, सुरक्षित भविष्य दायित्व हमारा। सिलीगुड़ी में जमीन लेने के लिए सोच रहे हैं तो Shri Shyam farm house villa लाया है आपके लिए residential plot, project boundary wall और ड्रेनेज सिस्टम के साथ, जिसका साइज है तीन से छह कट्ठा तक। सुविधाएं मिलेंगी लैंडस्केप गार्डन, प्ले एरिया इत्यादि। फर्स्ट फेज की बुकिंग हो चुकी है, सेकंड फेज की बुकिंग है जारी। तो देर किस बात की, अभी संपर्क करें Shri Shyam farm house villa near Dreamland amusement park, Phulbari, Siliguri. Contact nine seven three four zero four zero zero one one.
सेवा का संस्कार तो भारतीय संस्कृति का हिस्सा है। हम तो बस वो हुनर देते हैं कि हमारा ये संस्कार हमारे बच्चों को सुनिश्चित भविष्य का वरदान भी दे सके। Delhi paramedical and management institute, सम्मान के साथ सुनिश्चित रोजगार।
आपका भरोसेमंद channel SK Live news अब दिखेगा नए रंग रूप।